आज के इस वीडियो में जानेंगे बैंक ऑफ बड़ौदा के mobile banking application BOB world से बैंक अकाउंट को आधार कार्ड से लिंक कैसे करते हैं, आधार seeding कैसे करते हैं। दोस्तों आपको बता दें, आधार कार्ड से बैंक अकाउंट को लिंक करना बहुत ही ज़रूरी है, क्योंकि जैसे पेंशन, एलपीजी सब्सिडी या फिर सरकारी योजनाओं के तहत मिलने वाला पैसा सीधे बैंक अकाउंट में आता है। अगर आपको इसका लाभ लेना है तो आपका बैंक अकाउंट आधार कार्ड से लिंक होना ज़रूरी है। चलिए आपको दिखाते हैं कैसे लिंक करते हैं। सबसे पहले BOB world application को ओपन करेंगे और इसको लॉगिन कर लेंगे। रिक्वेस्ट सर्विसेज में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। आधार अपडेट में जाएंगे, इस पर क्लिक करेंगे। इन्फॉर्मेशन इसको रीड कर लेंगे। सेलेक्ट अकाउंट, यहाँ से अकाउंट को सेलेक्ट कर लेंगे। Seeding टाइप यहाँ से सेलेक्ट कर लेंगे। सेलेक्ट seeding टाइप, यहाँ पे आपको थ्री टाइप मिल जाएगा। फर्स्ट दिया हुआ authenticate my Aadhaar with U I D I and link my Aadhaar to my account for AEPS transaction purpose only. अगर आपको केवल AEPS transaction purpose के लिए आधार seeding करना है तो फर्स्ट ऑप्शन को सेलेक्ट कर लेंगे। AEPS Aadhaar enabled payment system NPCI द्वारा डेवलप एक ऐसा सिस्टम है जो लोगों को आधार नंबर और फिंगरप्रिंट स्कैन की मदद से माइक्रो एटीएम द्वारा फाइनेंशियल ट्रांजैक्शन करने की अनुमति देता है। सेकेंड ऑप्शन दिया हुआ है both DBT and AEPS transaction purpose. अगर आपको DBT और AEPS के लिए आधार seeding करना है तो सेकेंड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। DBT direct benefit transfer, DBT एक ऐसा मीडियम है जिसके द्वारा सरकारी योजनाओं का लाभ डायरेक्ट बेनिफिशरी के अकाउंट में भेजा जाता है। थर्ड दिया हुआ है नॉन ट्रांजैक्शन पर्पज, कोई ट्रांजैक्शन पर्पज नहीं है तो यहाँ पे थर्ड ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। यहाँ पे अपना आधार नंबर इंटर करेंगे और यहाँ पे एक बार आधार नंबर को कंफर्म कर लेंगे और बॉक्स को टिक करेंगे और जनरेट ओटीपी पे क्लिक कर लेंगे। दोस्तों हमारे में एक मैसेज शो हो रहा है ऑलरेडी सीडेड, बैंक अकाउंट से आधार कार्ड ऑलरेडी लिंक है। अगर आपका भी लिंक है तो यहाँ पे ऑलरेडी सीडेड शो होगा। अगर आपका बैंक अकाउंट से आधार कार्ड लिंक नहीं है तो आप इस प्रोसेस को कंप्लीट करके अपने बैंक अकाउंट से आधार कार्ड को लिंक कर सकते हैं। तो वीडियो अच्छा लगे तो लाइक करिए, कमेंट करिए एंड साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। Thanks for watching.